देखो बच्चों, ये ग्राफिकल क्वेश्चन है और ये आपको आना चाहिए। बेसिकली कहता है कि V and E are the gravitational potential and gravitational field of a solid, uh, spherical shell at distance r from the center of the uniform spherical shell. तो स्फेरिकल शेल, सेल मतलब होता है अंदर से ये खाली है, एम्प्टी है, देख रहे हो आप, तो ये अंदर से खाली है, तो इसका फील्ड और पोटेंशियल का ग्राफ, तो ये इसका ये वाला जो टू डी व्यू इसका ये डायग्राम है। तो अगर मैं सेंटर से चलूँगा, इधर जाऊँगा सेंटर से कहाँ, इन्फिनिटी को, तो ये डिस्टेंस यहाँ से मेजरमेंट करूँगा, तो आप सबको पता है कि अंदर में जो फील्ड होता है वो जीरो होता है और बाहर में जो फील्ड होता है यहाँ पे आर डिस्टेंस पर, ये डिस्टेंस आर है, तो यहाँ पर जो gravitational field होती है ई की वैल्यू वो होती है capital G mass M small R का स्क्वायर। आई होप कि सबको याद होगा। तो अगर इसका ग्राफ बनाया जाता है, ठीक है, तो ग्राफ बनाया जाता है सेल का, तो आप देखोगे ई वर्सेस आर की ग्राफ बनाओगे, यहाँ से ई वर्सेस आर का ग्राफ बनाओगे तो ये जो ग्राफ है सेंटर पे यहाँ पे zero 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 मिलेगा, तो जीरो जी यहाँ से जीरो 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 ऐसे कुछ है ही नहीं, जीरो जीरो कर मिलेगा, अचानक से सरफेस आगे मैक्सिमम हो जाएगा, तो इन साइड जीरो है और बाहर में कर्व वन अपॉन आर का स्क्वायर आ जाएगा। तो ये क्या है, डिसकंटिन्यूअस है, डिसकंटिन्यूअस कर्व है, ठीक है। जबकि पोटेंशियल का अगर ग्राफ बनाओगे, पोटेंशियल, हाँ पोटेंशियल का ग्राफ बनाओगे, तो अगर पोटेंशियल का ग्राफ देखोगे तो पोटेंशियल भी और आर का, तो पोटेंशियल अंदर में कांस्टेंट होता है, यहाँ पर जो पोटेंशियल होता है फील्ड जीरो होता है पर पोटेंशियल कांस्टेंट होता है, सरफेस पे मैक्सिमम हो जाता है तो पोटेंशियल कांस्टेंट आएगा। सब कुछ मैं मैग्नीट्यूड में ड्रा कर रहा हूँ तो घबराना नहीं, और बाहर में ऐसा, तो ये क्या है, कंटिन्यूअस कर्व है, कंटिन्यूअस कर्व है। तो अब इसी लॉजिक से, हम्म, इसी लॉजिक से हमको ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो पहला है, कहता है plot of V R is discontinuous, ये तो बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। और प्लॉट ऑफ ई डिस डिसकंटिन्यूअस ये सही है, मतलब बी सही है, तो बोथ आर करेक्ट, ये गलत है, ये गलत है, बी इज करेक्ट और ए इज रॉन्ग, तो ये ऑप्शन सही है, ये वाला गलत है, मतलब सी ऑप्शन करेक्ट है। तो ग्राफ है, ग्राफ देख लो ना आप।